नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप EVs pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। EVs pedagogy सीरीज की ये प्रमुख नौवीं वीडियो होने जा रही है। अगर आप ईवीएस के साथ साथ सीटेट में पूछे जाने वाले अन्य सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, इसके अलावा CTET प्रीवियस ईयर दिसंबर 2021 के अलावा पहले के सभी वर्षों में पूछे गए सीटेट के प्राइमरी और अपर प्राइमरी दोनों शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, कक्षा एक और दो में ईवीएस के लिए कोई निर्धारित पाठ्य पुस्तक नहीं है, निम्नलिखित में से इसका सबसे उपयुक्त कारण क्या है? ध्यान से समझिएगा, कक्षा एक में और कक्षा दो में ईवीएस की कोई भी अलग से पाठ्य पुस्तक नहीं दी गई है, इसका क्या कारण है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो कक्षा एक और कक्षा दो में ईवीएस के लिए ईवीएस का जो ज्ञान होता है, ईवीएस की जो शिक्षा होती है, वो भाषा और गणित के माध्यम से ही एकीकृत करके दिया जाता है, एकीकृत करके दिया जाता है। कैसे, अब इसको समझिए। जैसे कि देखिए, बच्चे को गणित सिखाने के लिए गणित की पाठ्य पुस्तक में एक लिखा रहेगा और उसके आगे एक बिल्ली का चित्र बना रहेगा, ठीक है। इसी प्रकार से दो अंक सिखाने के लिए दो लिखा रहेगा और उसके आगे कुत्ते का दो चित्र बना रहेगा। देखिए, अब बच्चा बिल्ली को, एक बिल्ली को देख करके एक संख्या को समझ पा रहा है और दो कुत्ते का चित्र देख करके दो अंक को समझ पा रहा है, यानी कि उसको संख्या सिखाया जा रहा है, लेकिन किससे जोड़ करके सिखाया जा रहा है? कुत्ते और बिल्लियों से। कुत्ता और बिल्ली बच्चे के परिवेश का हिस्सा था जो कि उसके इन्वायरमेंट का पार्ट था, अपने आसपास उसने कुत्ते और बिल्लियों को देखा था। यानी गणित जो बच्चे को पढ़ाया जा रहा है वो उसके परिवेश से, उसके इन्वायरमेंट से जोड़ करके पढ़ाया जा रहा है, और इन्वायरमेंट क्या है? वही तो ईवीएस है। ये हो गई बात गणित की। अब बात करें भाषा की, तो देखिए बच्चे को क पढ़ाया जाता है, क ख ग घ पढ़ाया जाता है, तो क से उसको कबूतर पढ़ाया जाता है और कबूतर का एक चित्र उसके यहाँ पर क बच्चे को भाषा बताया जा रहा है, देखिए भाषा पढ़ाया जा रहा है, क बताया जा रहा है और उससे जोड़ करके कबूतर बताया जा रहा है। ख बच्चे को पढ़ाया जा रहा है और ख से जोड़ करके खरगोश बताया जा रहा है। ग बच्चे को बताया जा रहा है और ग से गमला बताया जा रहा है। तो ये सब क्या है? ग से गमला, ये सब क्या है? ये सब उसके परिवेश का हिस्सा था, अपने वातावरण में वो इन सभी चीज़ों को देखा हुआ है। यानी यहाँ पर बच्चे को हिंदी पढ़ाई जा रही थी, भाषा पढ़ाई जा रही थी, लेकिन इससे कोरिलेट कर किया गया उसके परिवेश को। इसी प्रकार से जब अंग्रेजी पढ़ाया जाएगा तो ए से एप्पल पढ़ाया जाता है, बी से बॉल पढ़ाया जाता है, सी से कैट पढ़ाया जाता है, डी से डॉग पढ़ाया जाता है। तो ये भी भाषा का हिस्सा है और भाषा के माध्यम से उसको ये सभी चीज़ें जो उसके दैनिक परिवेश में वो देख रहा है उसको जोड़ करके पढ़ाया जाता है। यानी कि जो ईवीएस का पार्ट है वो बच्चों को कक्षा एक और दो में भाषा और गणित के माध्यम से ही पढ़ाया जाता है, इसलिए अलग से कोई भी पाठ्य पुस्तक निर्धारित नहीं किया गया कक्षा एक और दो में। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, विद्यार्थियों को पौधे एवं वृक्षों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए निम्न में से कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त नीति है? संवेदनशील बनाना है किसके प्रति? पौधे और वृक्षों के प्रति। तो पहले बच्चे को ये बताना आवश्यक है कि पौधे और वृक्ष हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसके वजह से किस प्रकार से क्लाइमेट चेंज हो रहा है और किस प्रकार से बारिश में लगातार कमी आ रही है और वातावरण का टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है, ये सभी चीज़ें बच्चों को बताना होगा, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें किस प्रकार से बच्चे को सिखाया जा सकता है। देखिए पहला, अगर बात करें वनों के संरक्षण पर नाटक, तो वनों के संरक्षण पर कि वन को किस प्रकार से बचाया जा सकता है और वनों को ना बचाया गया तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, वो सब कुछ नाटक में इंक्लूडेड होगा, जो कि बच्चा अभिनय के माध्यम से नाटक में रोल प्ले कर रहा होगा। तो जब बच्चा रोल प्ले कर रहा होगा तो इन सभी बातों के बारे में वो जानेगा, ये सभी डायलॉग वो बोल रहा होगा, यानी कहीं ना कहीं वनों के संरक्षण के प्रति वो संवेदनशील होगा। तो ये वाला विकल्प बिल्कुल सटीक होगा। इसके बाद से देखिए डी वाला देखिए, एक पेड़ को अपनाना और उसकी देखभाल करना। अब पेड़ को अपनाने से जब बच्चा पेड़ को अपनाएगा तो जिस प्रकार से माता-पिता अपने बच्चे को पालते पोसते हैं उसी प्रकार से वो उसको पानी देगा, उसी प्रकार से उसकी देखभाल करेगा, तो कहीं ना कहीं उससे उसको लगाव उत्पन्न हो जाएगा और लगाव उत्पन्न होने की वजह से वह उसके प्रति संवेदनशील बन जाएगा, ठीक है। तो ये भी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। इसके बाद से देखिए हमारा सी और डी पॉजिटिव हो गया। अब बी की बात करें तो वनों को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना। पोस्टर यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्यों? क्योंकि बच्चे खेल के माध्यम से, गतिविधि के माध्यम से और जिसमें सक्रिय तौर पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसी के माध्यम से बच्चे सीख पाएंगे। पोस्टर बनाना यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं था, निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला विकल्प देखिए, लकड़ी के लट्ठों के गोदाम का भ्रमण करना, क्षेत्र भ्रमण जिसमें बच्चे अवलोकन करके खुद सीख सकते हैं, तो ये अप्रोप्रिएट होगा, यानी विकल्प नंबर एक भी अप्रोप्रिएट है। उत्तर क्या बना, ए, सी और डी। दिए गए विकल्पों में देखिए ऑप्शन नंबर एक में ए, सी, डी की बात की गई है, विकल्प नंबर एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक ईवीएस के शिक्षक के लिए विद्यार्थी के ईवीएस के ज्ञान का मूल्यांकन करते हुए निम्न में से कौन सी पद्धति सही है। चलिए पॉजिटिव सेंस में पूछा गया, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया है मानकीकृत टेस्ट जो राष्ट्रीय मानकों को बनाए रखने के लिए उपयुक्त हो, ये विकल्प निगेटिव है। कैसे? आज हम लोग समावेशी कक्षा की बात करते हैं जिसमें बालक शारीरिक रूप से अक्षम बालक, जैसे कि कोई देख नहीं सकता, कोई सुन नहीं सकता, वो सभी बालक एक ही कक्षा में सामान्य बच्चों के साथ पढ़ रहे हैं। इसके अलावा अधिगम विकार जैसे कि डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिसग्राफिया से जूझ रहे बालक भी उसी कक्षा में, बहुत प्रतिभाशाली बालक भी उसी कक्षा में और बहुत कमजोर बालक भी उसी कक्षा में है। तो क्या ये संभव है कि मानकीकृत टेस्ट यानी कि एक स्टैंडर्ड टेस्ट के माध्यम से ही राष्ट्रीय मानकों को ध्यान में रखते हुए सबका मूल्यांकन किया जा सके? नहीं पॉसिबल है, क्योंकि कैसे ये प्रैक्टिकली पॉसिबल होगा कि मौखिक तौर पर सभी बच्चे परीक्षा दे पाएं। मौखिक तौर पर जो बच्चा सुन नहीं सकता वो मौखिक तौर पर वाइवा में प्रश्नों को सुनेगा कैसे? जब तक सुनेगा नहीं तब तक जवाब कैसे देगा? और लिखित परीक्षा के माध्यम से जो दृष्टिबाधित बालक है उसको समस्या होगी कि यानी कि मानकीकृत टेस्ट सभी बालकों के लिए एक समान नहीं हो सकता, सबकी जरूरतों के अनुसार ही हमें टेस्ट को तैयार करना होगा। अब यहाँ पर देखिए बच्चा सुन नहीं सकता या फिर देख नहीं सकता, इसका कतई भी मतलब ये नहीं है कि बच्चा अधिगम नहीं कर सकता। बच्चे की मानसिक स्थिति ठीक है, अगर उसको उसकी आवश्यकता के अनुसार जरूरती चीजें मुहैया कराई जाए तो वो बेहतर प्रदर्शन कर पाएगा, ठीक है। तो मानकीकृत टेस्ट यहाँ पर निगेटिव सेंस में था क्योंकि सभी बालक अपने आप में यूनिक है और विभिन्न आवश्यकताओं की रिक्वायरमेंट है, इस वजह से सबके लिए एक कॉमन टेस्ट नहीं हो सकता, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, शिक्षक द्वारा बनाए गए उपकरण जो शिक्षक की अपनी शिक्षण के अनुकूल हो। यहाँ पर देखिए किसकी बात की जा रही है, शिक्षक की बात की जा रही है। ये शिक्षक केंद्रित शिक्षा के लिए तो अप्रोप्रिएट हो सकता है, लेकिन आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं जिसमें शिक्षक की बात ही नहीं होनी चाहिए। जो कुछ भी फेवरेबल कंडीशन होगा वो बच्चों के लिए होगा, ना कि शिक्षक के लिए होगा। तो ये विकल्प जो टीचर्स हैं उनके लिए फेवरेबल कंडीशन की बात कर रहा था, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा, निगेटिव है। तीसरा देखिए, परीक्षा विभागों द्वारा विकसित किए हुए सर्वमान्य टेस्ट, सर्वमान्य यानी कि कॉमन टेस्ट की बात की जा रही है सभी बच्चों के लिए। अभी पहले वाले विकल्प में मैं इसी बात की चर्चा कर रहा था कि सभी बालक अपने आप में यूनिक है और सभी अलग-अलग आवश्यकताओं की डिमांड करते हैं, इस वजह से सबके लिए एक कॉमन टेस्ट नहीं होगा। अब जो बच्चा नहीं सुन सकता वो सामान्य बच्चों के साथ वाइवा कैसे देगा, प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। और जो देख नहीं सकता वो कैसे सामान्य बच्चों के साथ लिखित परीक्षा, परीक्षा देगा। यानी कि सबके लिए सर्वमान्य टेस्ट नहीं हो सकता, ये निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बच्चा ऑप्शन नंबर चार देखिए, शिक्षक द्वारा बनाए गए उपकरण जो उसके विद्यार्थियों, उसकी शिक्षण प्रणाली और स्थानीय प्रसंगों के अनुकूल हो, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। कैसे, यहां पर देखिए शिक्षार्थियों की बात की गई है, यानी बाल केंद्रित शिक्षा हो गई, ठीक है। इसके बाद से देखिए शिक्षण प्रणाली यानी प्रत्येक बच्चे के लिए अलग-अलग तरीके से पढ़ाने की और जो कंटेंट है उसको अलग तरीके से रिप्रेजेंट करने की आवश्यकता है। जैसे कि जो सुन नहीं सकता उसके लिए क्या हो सकता है कि विजुअल क्लिप्स दिखाए जा सकते हैं, या फिर जो बोल नहीं सकता उसके लिए साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जा सकता है, जो देख नहीं सकता उसके लिए ब्रेल लिपि की आवश्यकता हो सकती है। मतलब जो जिस, जिसकी जैसी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से शिक्षण प्रणाली को लचीला बनाना चाहिए, ठीक है। और उनके प्रसंगों को यहाँ पर टैकल करने की बात की गई है और उसके अनुकूल बनाने की बात की गई है, यानी कि पूरा ये विकल्प बाल केंद्रित शिक्षा की तरफ इशारा कर रहा है और समावेशी कक्षा के कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से चरितार्थ कर रहा है। इस वजह से ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आदर्श रूप से निम्न में से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों द्वारा किए गए क्रियाकलापों के पश्चात उनके सीखने को दृढ़ करने के लिए होना चाहिए। यानी कि बच्चों ने कुछ एक्टिविटी की है, कुछ क्रियाकलाप किया है, उसके बाद से उस क्रियाकलाप के माध्यम से जो भी आउटकम आया, जो भी आउटपुट आया, जो कुछ भी बच्चे ने सीखा है उसको दृढ़ करना है, यानी बच्चे को पूरा अर्थपूर्ण अधिगम कराना है, उसके लिए क्या करना चाहिए चारों विकल्पों में से। चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि घर पर किए गए क्रियाकलाप, ये विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि क्रियाकलाप लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार बच्चे जब ग्रुप में, समूहों में कार्य करते हैं तभी वह बेहतर तरीके से सीख पाते हैं। अब घर पर स्कूल वाला इन्वायरमेंट नहीं दिया जा सकता, वहां पर उसके जो सहपाठी हैं वो अवेलेबल नहीं होंगे, इस वजह से समूह नहीं होगा घर पे, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, शिक्षक द्वारा क्रियाकलापों का स्पष्टीकरण। अब यहां पर जो भी स्पष्टीकरण दिया जा रहा है वो शिक्षक के द्वारा दिया जा रहा है, जिसमें बालक बिल्कुल निष्क्रिय बने होंगे।
विचार विमर्श स्पष्टीकरण इंपॉर्टेंट है, लेकिन बच्चे भी उसमें सक्रिय रूप से भागीदारी लें तब। यहाँ पर केवल शिक्षा की बात कर रहा था, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, ईवीएस की कॉपी में रिकॉर्ड बनाए रखना। अब बच्चा कुछ भी विचार विमर्श, कुछ भी क्रिएटिव नहीं कर रहा है, सिर्फ कॉपी मेंटेन कर रहा है, कॉपी में लिखते जा रहा है, तो वो कॉपी में लिखा हुआ साल भर ऐसे ही रह जाता है, ठीक है। तो ये विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, कक्षा में आपसी विचार विमर्श। अब जो विचार विमर्श कर रहे हैं वो बच्चे कर रहे हैं, और ले वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार बच्चे सामाजिक रूप से अंतःक्रिया करके ही सीखते हैं, और ग्रुप में जब बच्चे बात कर रहे हैं यानी मौलिक विचारों को एक्सप्रेस कर रहे होंगे और दूसरे के मौलिक विचारों से कुछ नई नई बातें सीख रहे होंगे, तो ये विकल्प सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है और यही इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। विकल्प नंबर तीन सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से किसका उपयोग ईवीएस के शिक्षकों द्वारा अपने विद्यार्थियों के प्रमाणिक सीखने की क्षमता का आकलन करने के लिए होगा। ध्यान से समझिएगा, ईवीएस की कक्षा में पूछा जा रहा है कि चारों विकल्पों में से कौन सा ऐसा विकल्प है जो कि ये प्रमाणिक तौर पर ठीक है कि बच्चे सीख रहे हैं अथवा नहीं, उसका आकलन करने के लिए कौन सा प्रमाणिक है, ये हमसे पूछा जा रहा है। चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि तिमाही टेस्ट, तिमाही टेस्ट में हो सकता है कि तिमाही टेस्ट में किसी व्यक्ति विशेष या फिर किसी बच्चे का तबीयत खराब हो जिसकी वजह से वो अच्छा परफॉर्म ना कर पाया हो, यानी कि तिमाही टेस्ट जो होगी वो पर्टिकुलर किसी एक दिन पर हो रहा होगा और उस दिन पर अगर बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है तो अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकता, यानी कि ये एक ही दिन की मूल्यांकन की बात करता है, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, दत्त कार्य की नोटबुक। अब मान लीजिए कोई होमवर्क बच्चे को दिया गया, होमवर्क जो कॉन्सेप्ट बच्चे को कक्षा में पढ़ाया गया था उसी पर आधारित होमवर्क दिया गया। अब मान लीजिए बच्चे को वो कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया होगा तो हो सकता है कि वो होमवर्क में अच्छा परफॉर्म ना किया हो, और अगर उसके आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा तो ये प्रमाणिक नहीं माना जाएगा क्योंकि पर्टिकुलर उस कॉन्सेप्ट को बच्चे ने सीख ही नहीं पाया था, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव होगा। ऑप्शन नंबर चार देखिए, कक्षा में व्यवहार। अब देखिए बच्चे के व्यवहार में कई चीज़ें के वजह से परिवर्तन आ सकता है, जैसे कि बच्चे के घर का माहौल क्या है, बच्चा स्कूल आते समय किन किन परिस्थितियों से होकर के गुजरा है, ये सभी चीज़ें बच्चे के व्यवहार को तय करती हैं और कहीं ना कहीं ये एक प्रमुख कारक होता है। तो मान लीजिए किसी दिन बच्चे का दिन अच्छा ना हो या फिर घर पर कुछ इस प्रकार की चीज़ें देखा हो जिसकी वजह से उसका व्यवहार में चिड़चिड़ा हो गया हो, परिवर्तन हो गया हो, तो उसका मूल्यांकन जो हो रहा होगा वो निश्चित तौर पर निगेटिव में होगा, तो इसे प्रमाणिक नहीं माना जा सकता क्योंकि ये बिल्कुल शॉर्ट टर्म के लिए मूल्यांकन था, ठीक है, ये भी उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर तीन पोर्टफोलियो की, तो ये बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। कैसे देखिए, पोर्टफोलियो क्या होता है, बच्चे के द्वारा किसी एक शैक्षिक सत्र में, जैसे मान लीजिए कक्षा तीन में बच्चा है तो कक्षा तीन के पूरे साल भर के दौरान जो कुछ भी स्कूल में गतिविधि कराई गई होगी उस गतिविधि में जो शैक्षणिक गतिविधि है उस गतिविधि में बच्चा का किस प्रकार से परफॉर्मेंस था, उन सभी परफॉर्मेंस को एक रिकॉर्ड के तौर पर, एक अभिलेख के तौर पर पोर्टफोलियो में मेंशन किया जाता है।
तो यहाँ पर क्या हो गया कि मान लीजिए पर्टिकुलर किसी एक गतिविधि में बच्चे की तबीयत खराब हो सकती है, उसमें अच्छा परफॉर्म नहीं किया होगा, लेकिन ऐसा संभव नहीं है कि साल भर उसकी तबीयत खराब रही, यानी एक में परफॉर्मेंस उसका कम होगा और बाकी सब में हो सकता है कि उसका परफॉर्मेंस अच्छा हो। तो एक तरीके से एवरेज निकल जाएगा कि हाँ बच्चा साल भर में किस तरीके से सीख रहा था, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सबसे ज़्यादा प्रमाणिक होगा, क्योंकि यहाँ पर एक नहीं कम से कम दस बारह मूल्यांकनों को मेंटेन किया गया होगा। दस बारह एक तरीके से बच्चे के द्वारा जो गतिविधि की गई होगी उनका आउटकम इस पोर्टफोलियो में मेंशन किया गया प्रत्येक बच्चे के पोर्टफोलियो में। तो इससे बच्चे के लगातार मूल्यांकन होने की संभावना ज़्यादा है। और एनसीएफ 2005 और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी सतत और व्यापक मूल्यांकन की बात करता है, जिसमें लगातार बच्चा जो कुछ भी गतिविधि कर रहा है उसके माध्यम से बच्चे का मूल्यांकन होना चाहिए। पोर्टफोलियो बहुत सारे ऑप्शंस देता है, कई गतिविधियों में बच्चों के मूल्यांकन करने का ऑप्शन देता है, इसलिए ये प्रमाणिक होगा। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सटीक जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, ये एक प्रमुख थीम है ईवीएस में। पूछा जा रहा है कि पढ़ाने में निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति अथवा स्रोत सबसे अधिक उपयुक्त होगी। चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि खेती से संबंधित विभिन्न प्रकार के औजारों की आकृति और चित्रों को विद्यार्थियों के साथ साझा करना। तो सिर्फ चित्र दिखाने तक ये सीमित है, ये संकुचित था, हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि ईवीएस में बच्चे क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से और प्रत्यक्ष तौर पर अपने परिवेश से जोड़ करके देखते हैं, ठीक है। इस वजह से केवल चित्र दिखाने से बच्चे नहीं सीख पाएंगे, ये विकल्प संकुचित था, इस वजह से निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, संदर्भ पुस्तकों से विभिन्न प्रकार के बर्तनों के विषय में अनुदेशन, यानी कि जो बर्तन होते हैं वो विभिन्न प्रकार के बर्तनों का सिर्फ एक इंस्ट्रक्शंस दिया जा रहा है विभिन्न बुक में जो बातें मेंशन की गई है उसके आधार पर। तो ये भी बच्चा परिवेश में नहीं देख रहा है प्रत्यक्ष तौर पर, या फिर प्रत्यक्ष तौर पर बच्चा सहभागिता नहीं ले रहा है, सिर्फ और सिर्फ टीचर के द्वारा अनुदेश दे दिया गया है, बता दिया गया है कि ये पुस्तक में इस बर्तन के बारे में जिक्र किया गया है। तो ये भी विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, विभिन्न क्षेत्र के लोगों द्वारा सिर पर धारण करने वाले पहनावे पर चर्चा करना, तो ये भी निगेटिव है, क्योंकि बच्चा प्रत्यक्ष तौर पर नहीं देख रहा है, मूर्त अवस्था में नहीं देख रहा है, इस वजह से ये भी निगेटिव है, ठीक है। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर एक, देखिए किसी ऐतिहासिक भवन का भ्रमण करना। अब ईवीएस में क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से पॉजिटिव माना जाता है, जहां पर भी क्षेत्र भ्रमण आपको दिखेगा वो विकल्प 90% चांसेस रहते हैं कि वो विकल्प सही होगा ईवीएस में, ठीक है। तो क्षेत्र भ्रमण पे प्रत्यक्ष तौर पर बच्चा अवलोकन कर रहा है, इसके साथ साथ उसके निर्माण सामग्री और निर्माण नमूनों को पहचाना, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, तीसरी कक्षा के विद्यार्थी अपने परिवार के सदस्यों के विषय में सीखते हुए चौथी कक्षा में परिवार वृक्ष यानी फैमिली ट्री की ओर बढ़ते हैं और पांचवी कक्षा में परिवार परगमन, जिसे अंग्रेजी में फैमिली इंटरेक्शन कहा जाता है, के विचार की तरफ बढ़ते हैं। इस थीम में पाठ्यचर्या उपागम क्या है, ध्यान से समझिएगा। तीसरी कक्षा में बच्चों को परिवार के सदस्यों के बारे में बताया गया कि आपके परिवार में माता पिता, आपके भाई, आपकी बहन हो सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या बोला गया, परिवार के सदस्य बच्चे प्रत्यक्ष तौर पर जानते हैं कि हाँ मेरे घर में मम्मी पापा हैं, मेरा भाई है, मेरी बहन है और मैं हूँ, ठीक है। तो ये बच्चा मूर्त अवस्था में देख रहा था। उसके बाद से देखिए जब वो कक्षा तीन से पास होकर के चौथी कक्षा में गया तो उसे फैमिली ट्री के बारे में बताया गया। फैमिली ट्री क्या होता है, मतलब कि आपके परिवार में सबसे पहले आपके पिता होंगे, उसके बाद से आपकी माता होंगी और उसके नीचे आपका जन्म हुआ, यानी कि एक तरीके से एक जनरेशन गैप हुआ, तो ये आप हो गए और मान लीजिए ये आपके भाई बहन हो जाएंगे, ठीक है। ये होता है फैमिली ट्री। तो परिवार वृक्ष की ओर बढ़ते हैं और पांचवी कक्षा में जब बच्चा जाता है तो परिवार परगमन यानी कि फैमिली इंटरेक्शंस, जैसे फैमिली इंटरेक्शन का मतलब क्या हुआ, जैसे कि देखिए अब ये आप थे, अब आपकी शादी होगी किसी दूसरे परिवार के बच्ची के साथ, लड़की के साथ, तो ये क्या हो गया, ये दूसरा परिवार था, इनके माता पिता अलग थे, लेकिन ये आपके फैमिली से इंटरेक्शन किए शादी की वजह से, तो इसे बोला जाएगा फैमिली इंटरेक्शन यानी परिवार परगमन के विचार की तरफ आगे बढ़ते हैं। इस थीम में पाठ्यचर्या उपागम क्या है ये हमसे पूछा गया है। ध्यान से समझिएगा, पहले बच्चा स्थानीय से चल रहा था, यानी कि पहले बच्चा अपने परिवार को तो जानता था, परिवार से फिर वो फैमिली ट्री की तरफ बढ़ा और अंत में जाकर के फैमिली इंटरेक्शन की तरफ बढ़ा। तो ये क्या है, पहला विकल्प देखिए दिया गया है अमूर्त से मूर्त की ओर, तो अमूर्त नहीं होगा, पहले मूर्त वो देखा था क्योंकि परिवार के सदस्य माता पिता भाई बहन को तो वो जानता था ना, यानी वो मूर्त था, तो मूर्त से अमूर्त की ओर होना चाहिए, जबकि विकल्प उल्टा दिया गया, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए कहा जा रहा है सामान्य से विशिष्ट की ओर, तो ये सामान्य से विशिष्ट नहीं है बल्कि विशिष्ट से सामान्य की ओर है। विशिष्ट कैसे, जैसे कि वो बच्चा जान रहा था कि हमारे घर में माता पिता भाई बहन है, तो ये विशिष्ट हो गया। उसके बाद सामान्य की ओर जाया जाता कि फैमिली ट्री में प्रत्येक की फैमिली ट्री ऐसे ही होती है, तो विशिष्ट से समान होता तो हमारा उत्तर हो सकता था, ये उल्टा दिया गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा विकल्प देखिए वैश्विक से स्थानीय की ओर, ये भी विकल्प बिल्कुल उल्टा दिया गया है। स्थानीय कहने का मतलब कि पहले बच्चा अपने पास में जो देख रहा है और उसके बाद भविष्य में जाकर के जो वो उसके साथ हो सकती है, पास में किसे देख रहा है, अपने परिवार को देख रहा है, और उसकी शादी जब होगी, फैमिली इंटरेक्शन जब होगा तो वो भविष्य में होगा ना, तो वो वैश्विक माना जाएगा। तो ये विकल्प उल्टा दिया गया है और ये वाला विकल्प देखिए ये बिल्कुल अप्रोप्रिएट दिया गया है, स्थानिक से वैश्विक, ये इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अध्यापक को पर्यावरण अध्ययन के पाठ योजना में रखने के लिए विचार करना चाहिए। पाठ योजना में हम लोग क्या रखते हैं, सामान्य उद्देश्य रखते हैं, विशिष्ट उद्देश्य रखते हैं, और किस प्रकार से बच्चे को पढ़ाना है, किस प्रकार से प्लानिंग होती है। जैसे कि पहले प्रस्तावना प्रश्न पूछा जाएगा, उस प्रश्नों के आधार पर बच्चों से कुछ पूर्व ज्ञान के बारे में जानकारी प्राप्त की जाएगी और उस पर आधारित नए ज्ञान को बच्चे को दिया जाता है। यही ध्यान में रखना होता है। चलिए ऑप्शंस में चलते हैं। पहला दिया गया अनुदेशन और विशिष्ट उद्देश्य। देखिए विशिष्ट उद्देश्य की बात की गई है, ये विकल्प हमारा होगा। दूसरा दिया गया छात्रों की पर्यावरण सजगता, तो ये विकल्प नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब हम लोग पाठ योजना तैयार करते हैं तो इसमें पर्यावरण की सजगता के संदर्भ में कुछ भी मेंशन नहीं होता है, ठीक है, ये उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए प्रमुख अवधारणाएं और प्रक्रिया कौशल, ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है, होगा। कैसे? प्रक्रिया कौशल का मतलब क्या होता है कि हम लोग step wise step by step बच्चे को सिखाते हैं, जिसमें पहले बच्चे का पूर्व ज्ञान लिया जाएगा और उसके बाद से बच्चे को नए ज्ञान से जोड़ा जाएगा। तो ये क्या है, ये प्रोसीजर होता है, प्रोसेस होता है, उसी की बात की गई है। तो ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव हो गया। चौथा देखिए सामान्य उद्देश्य, तो पाठ्य योजना में सामान्य उद्देश्य की भी बात की जाती है, ये भी विकल्प बिल्कुल सही है। यानी कि ए, सी और डी वाला विकल्प सही होगा। चलिए अब ऑप्शंस में चलते हैं। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर चार में ए, सी और डी की बात की गई, विकल्प नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति पर्यावरण अध्यापन के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है। ध्यान से समझिएगा, बच्चे कैसे हैं, दृष्टिबाधित हैं, तो दृष्टिबाधित हैं तो जाहिर सी बात है देख नहीं सकते हैं, तो इसी को ध्यान में रख करके हमें ऑप्शन को चुनना होगा। पहला दिया गया श्रवण पाठ्य वस्तु की तैयार की जाए, ये बात तो बिल्कुल सही है, बच्चा देख नहीं सकता लेकिन सुन सकता है, तो ऐसे कंटेंट को तैयार किया जाए जो कि बच्चे को सुन करके बच्चा समझ पाए, जैसे कि ऑडियो क्लिप के माध्यम से, सिर्फ जिसमें ऑडियो हो, जिसमें बच्चा सुन करके समझ जाए, हाँ तो ये बिल्कुल पॉजिटिव होगा, हमारा उत्तर होगा, क्योंकि बच्चा देख नहीं सकता लेकिन सुन सकता है, ठीक है। दूसरा देखिए क्या कहा जा रहा है, स्पर्श वस्तु या बड़े अक्षरों में विषय वस्तु का उपयोग किया जाए। अब बच्चा देख नहीं सकता लेकिन छू करके महसूस तो कर सकता है, ब्रेल लिपि के माध्यम से वो छू करके अक्षरों को महसूस ही तो करता है, तो छू करके महसूस करने की बात की जा रही है, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। तीसरा देखिए, अवधारणाओं की सरल चित्रों और ठोस मूर्त वस्तुओं द्वारा व्याख्या की जाए। व्याख्या वर्ड हमेशा निगेटिव होता है, क्यों? क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं प्राइमरी स्तर के बच्चों के लिए। अब प्राइमरी स्तर के बच्चों को आप लेक्चर देकर के चले जाएंगे तो बच्चे नहीं सीख पाएंगे जब तक बच्चे सक्रिय रूप से स्वयं भागीदारी करके नहीं सीख रहे हैं या फिर खेल के माध्यम से नहीं सीखेंगे, तब तक उनके लिए अप्रोप्रिएट नहीं होता है। व्याख्या जो है हायर क्लासेस के लिए अप्रोप्रिएट हो सकता है, लेकिन बच्चे प्राइमरी स्तर के खेल के माध्यम से ही सीखेंगे, सक्रिय रूप से भागीदारी होकर ही सीखेंगे, तो ये विकल्प निगेटिव था, केवल इसलिए क्योंकि व्याख्या की बात कर रहा था, इस वजह से ये निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, जहां तक संभव हो पाठ्य वस्तु को अधिक से अधिक मूर्त निश्चित बनाया जाए, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। मूर्त निश्चित कहने का मतलब कि बच्चा जिसको प्रत्यक्ष तौर पर छू करके मूर्त अवस्था में छू करके महसूस कर पाए, तो ये बच्चा देख नहीं सकता लेकिन छू करके महसूस तो कर ही सकता है, तो ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव होगा। यानी हमारा विकल्प क्या बना, ए, बी और डी वाला बिल्कुल सही है। चलिए ऑप्शंस में चलते हैं। दिए गए ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन नंबर चार में ए, बी और डी की बात की गई, विकल्प नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, सलीम प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को जल विषय पढ़ाने के लिए क्षेत्र भ्रमण करना चाहता है, इनमें से कौन सा जगह उचित रहेगी? ध्यान से समझिएगा, जल के बारे में बताना है तो जहां पर जल मिलेगा वहीं तो उचित रहेगा जल के बारे में बताने के लिए। पहला विकल्प देखिए, जल संयंत्र, ये जल से जुड़ा हुआ है, हमारा उत्तर होगा। जौहर की बात करें, ये भी जल से होता है। बावड़ी की बात करें तो बावड़ी क्या होता है, सीढ़ी नुमा, इस प्रकार से चारों तरफ से इस प्रकार रहता है, बीच में पानी रहता है, कुएं टाइप, एक तरीके से तालाब टाइप का, और चारों तरफ से इस प्रकार से सीढ़ियाँ होती हैं, जिसमें सीढ़ियों के माध्यम से उतर करके तालाब में नहाने का काम पहले किया जाता था राजा महाराजा के समय में। तो बावड़ी भी बिल्कुल जल से जुड़ा हुआ है। लेकिन अगर खेजड़ी की बात करें तो खेजड़ी एक पेड़ का नाम है, ये जल से जुड़ा हुआ नहीं है, इस वजह से ये अप्रोप्रिएट नहीं होगा, यानी कि ए, बी और सी वाला विकल्प सही होगा। चलिए ऑप्शंस में चलते हैं। दिए गए ऑप्शन में देखिए, विकल्प नंबर चार में ए, बी और सी की बात की गई है, विकल्प नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। दोस्तों, CTET EVS PEDAGOGY के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट में पूछे जाने वाले अन्य सभी सब्जेक्ट्स की कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, साथ ही साथ प्राइमरी और upper primary CTET previous year complete paper solution को डिटेल में देखना चाहते हैं, तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।